हेलो एवरीवन, तो आज जो हम लोग Differentiation को ही कंटिन्यू करते हैं, है ना। आगे कुछ आज जो सवाल लेने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल लेने वाले हैं और बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कंसेप्चुअल सवाल भी हैं, है ना। तो चलिए हम लोग देखते हैं सवाल को। तो जैसे सवाल है और ये सवाल सीबीएसई ने पूछा है 2005 में, और सवाल ये है find dy by dx if y equal x plus root over x square plus a square का होल टू the power n, ठीक है। Y equal ये चीज दे रखा है, then prove that dy by dx equal n y divided by root over x square plus a square. तब हमें प्रूव करना है, तब हमें साबित करना है कि dy by dx जो आएंगे n y divided by root over x square plus a square आएंगे, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो जो चीज दे रखा है और उसे हमें डिफ्रेंशिएट कर देना है, और डिफ्रेंशिएट करने के बाद बोला है कि ये आएगा, ठीक है ना। तो हम डिफ्रेंशिएट कर देते हैं और देखते हैं ये आता है कि नहीं आता है। और प्रूफ करने वाला जो भी सवाल दिया जाता है भैया ये चीज प्रूफ करो, dy by dx इतना आएगा, वो तो आना ही आना है, ये तय है। बाकी आपको पता होना चाहिए कि लाना कैसे है, ठीक है ना। तो ऐसा आप देखे होंगे चाहे कोई भी चीज का सवाल हो, है ना, किसी भी चैप्टर का सवाल हो, और अगर कोई चीज प्रूफ करने बोला कि ये चीज समथिंग प्रूफ कीजिए, तो प्रूफ तो होना ही होना है, ये तय है कि उतने के बराबर आएगा ही आएगा। जैसे यहां पर बोला है कि dy by dx n y divided by root over x square plus a square, ये तो आएगा ही आएगा, ठीक है ना। तो कोई भी सवाल अगर प्रूफ करने जो चीज बोला जाता है वो तो पक्का है, पूरी पक्की बात है कि वो आएगा ही आएगा, ठीक है ना। अब सवाल है कि उसको कैसे लाना है, ठीक है ना। तो देखते हैं, अब सवाल पर आते हैं हम लोग। जैसे आप y equal जो दे रखा है, y equal दे रखा है इन्होंने, और x plus root over x square plus a square का होल टू the power n, ये दे रखा है y equal, ठीक है, x plus root over x square plus a square का होल टू the power n, और बोला है कि dy by dx इतने के इक्वल आएंगे, तो हम इसे डिफरेंशिएट करते हैं। तो dy by dx निकालेंगे, हम बिल्कुल बेसिक से लेकर चलेंगे, हम बेसिक कॉन्सेप्ट को नहीं छोड़ सकते, हम उसी को लेकर चलेंगे, चाहे एक स्टेप ज्यादा हो जाए कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन बेसिक चीज को हम ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ेंगे। ये पावर वाला चीज है भाई, पावर वाले चीज में पूरा पूरा बेस अंदर या पूरा पूरा पावर अंदर, लेकिन अंदर तो वही होता है जिसमें वेरिएबल वाला चीज होता है, जिसमें x वाला चीज होता है। तो आपको कहां पर x वाला चीज देख रहा है, बेस में दिख रहा है, है ना, बेस में x वाला चीज है, तो पूरा का पूरा बेस अंदर है ना, पूरा पूरा लिखाया गया है, तो पूरा का पूरा बेस अंदर हो जाएंगे, root over x plus root over x square plus a square, ठीक है भाई। और फिर इसी चीज को आगे लिखेंगे, नीचे वाली चीज को ही आगे लिखेंगे, x plus root over x square plus a square, ठीक है, बाय d लगाकर अंदर वाले को लिखना है। और मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट में बताया है कि जब भी दो या दो से अधिक टर्म्स दिया रहेगा तो फर्स्ट स्टेप में, पहले स्टेप में अंदर हमेशा आपको x लिखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दो स्टेप है, ये दो टर्म्स हैं, ये पहला x है, दूसरा रूट वाला, root over x square plus a square, दो टर्म्स हैं, इसलिए पहले स्टेप में अंदर हमेशा हम क्या लिखेंगे, x ही लिखेंगे, ठीक है ना। आपको बेसिक सारी चीज को समझते जाना है, ठीक है ना। और ये चीज आपको दिमाग में कैसे आएगा कि अंदर क्या लिखना है, है ना, कहां पर क्या होना है, ये तभी आएंगे जब आप जो है शुरू के सारे लेक्चर्स को कवर करेंगे, ठीक है ना। अगर आप सोचेंगे कि डायरेक्ट हम इस लेक्चर को देख रहे हैं, फर्स्ट देख रहे हैं, इस लेक्चर को देख रहे हैं और हमें समझ में आ जाएगा सारे के सारे चीज, नहीं आने वाला भाई, है ना। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इनिशियल से आपको देखना पड़ेगा, स्टार्टिंग से आपको देखना पड़ेगा, तभी आपको क्लियर तरीके से आपको समझ में आएंगे, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखेंगे। जिसको भी देखना है Differentiation शुरू से आप देखिए, शुरू वीडियो नंबर 1 से 2 से 3 से, है ना, स्टार्टिंग से लेते जाइए, है ना, आपको जरा सा भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला, ठीक है भाई। अब जिसको भी प्रॉब्लम आता है वो शुरू से देखें, है ना, आपको यकीन मानिए प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में ये तो पावर वाला चीज है, और पावर वाले के बारे में आपको वीडियो नंबर 8 और 9 में आपको बेहतरीन तरीके से आपको समझाएं कि करना क्या पड़ता है, फार्मूला कौन सा लगाना पड़ता है, ठीक है ना। तो आपको पता है बेस वेरिएबल है, पावर कांस्टेंट है, n constant है, तो x to the power n वाला फार्मूला लगेगा, n x n minus 1, n x के जगह पर है x plus root over x square plus a square to the power n, n x, x के जगह पर ये कंप्लीट है, n minus 1, formula तो यही है, ठीक है ना। इसको मैंने डिफरेंशिएट कर दिया। अब यहां पर जो चीजें हैं, यहां पर दो टर्म्स हैं, जब भी दो या दो से अधिक टर्म्स दिया रहता है तो फर्स्ट स्टेप में अंदर x लिखते हैं और अगले स्टेप में प्रत्येक टर्म्स को अकेला जैसे चेन रूल लगाकर बनाते हैं वैसे ही बना देंगे, ठीक है ना। तो अगले स्टेप में dx by dx, ठीक, बीच में प्लस है तो प्लस लिखेंगे, और फिर जो है root over x square plus a square को अकेला जैसे डिफरेंशिएट करते थे वैसे ही करेंगे, root over x square plus a square, ठीक है, बाय डी लगाकर अंदर वाले को लिखना है, है ना, बाय डी लगाकर अंदर वाले को लिखना है। अब ये रूट वाला चीज है, रूट छाता का काम करेगा, छाता के नीचे जो भी है सबके सब अंदर, ये रूट छाता है, छाता के नीचे क्या है x square plus a square, ये अंदर, फिर इसी चीज को आगे कॉपी करेंगे d x square plus a square by d लगाकर अंदर वाले को लिखना। आपको दिख रहा है इसमें दो टर्म्स हैं, तो जब भी दो या दो से अधिक टर्म्स दिया रहता है तो फर्स्ट स्टेप में अंदर हम हमेशा क्या लिखते हैं, x लिखते हैं, मैंने लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखेंगे हम लोग n x plus root over x square plus a square whole to the power n minus 1 और dx by dx आपका 1 हो जाना है, प्लस है प्लस रहेंगे। अब रूट का Differentiation आपको पता है, रूट का Differentiation 1/2 इंटू रूट सहित सबको छाप लेते हैं, है ना। तो 1/2 लिखे और रूट के साथ साथ सबको छाप लेंगे, x square plus a square और d x square d x square by d x, दो टर्म्स हैं यहाँ पर। तो फर्स्ट स्टेप में अंदर x लिखा, अगले स्टेप में प्रत्येक को अकेला जैसे बनाते थे वैसे ही बना देंगे, d a square by d x, है ना, d x square by d x। अगले स्टेप में प्रत्येक को अकेला जैसे चेन रूल लगाकर करते तो वैसे ही कर देंगे। ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट के अंदर x लिख दिया। अब यहां पर n x plus root over x square plus a square का whole to the power n minus 1, 1 plus 1/2 root over x square plus a square, ठीक है। अब यहां पर देखें एक्स स्क्वायर का differentiation x to the power n वाला formula n x n minus 1, 2 n के जगह पर 2 x 2 minus 1 कहे तो 1 प्लस ए स्क्वायर कांस्टेंट है, इसका 0 हो जाएंगे, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट स्टेप में n x plus root over x square plus a square का whole to the power n minus 1। अब यहां पर 1 प्लस ऊपर में 2x plus 0 twice x ही रहेगा, by 2 root over x square plus a square आ जाएंगे, ठीक है। ये 2 2 गेट आउट कैंसिल भी हो जाएंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं लिख देता हूं, अच्छा इसको आप कॉपी कर लीजिए, है ना, मैं इसको ऊपर में लिख दूंगा, ठीक है, इसको कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग कॉपी कर लिए होंगे। चलिए नेक्स्ट स्टेप में बेहतरीन सवाल है भी, है ना, इस बात को ध्यान रखेंगे, सवाल में कोई कमी नहीं है, बेहतरीन सवाल है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, तो इसी चीज को आगे कंटिन्यू करते हैं, n x plus root over x square plus a square to the power n minus 1, ठीक है, to the power n minus 1। अब यहां पर जो आ जाएंगे आगे, तो यहां पर root over x square plus a square मैं एलसीएम ले लेता हूं, ठीक है ना, तो एलसीएम ले लेता हूं root over x square plus a square, तो एलसीएम ले लिया। लेने के बाद एलसीएम लेने के बाद जो है ये यहां पर भी आ जाएंगे root over x square plus a square, ठीक है, और प्लस एक्स, ठीक है भाई, इसको ब्रैकेट के अंदर। अब आगे देखिए, आप ध्यान से देखिए, ये जो है ये चीज और ये चीज दोनों सेम चीजें, दोनों का बेस सेम है, तो बेस जब भी सेम रहता है तो बेस के ऊपर पावर जुट जाता है। जैसे कि हम लोगों ने सीखा है कि x to the power m into x to the power n, base same है तो बेस के ऊपर पावर जुट जाएंगे, चाहे बेस x के जगह पर कुछ भी रह सकता है, कितना बड़ा से बड़ा टर्म्स रह सकता है, ठीक है ना, तो बेस सेम रहेगा तो बेस के ऊपर पावर जुट जाएंगे। तो उसी तरह से यहां पर आप देख सकते हैं बेस सेम है तो बेस के ऊपर पावर जुट जाएंगे। तो क्या लिखेंगे, X plus root over x square plus a square to the power n minus 1 plus 1 by root over x square plus a square, ठीक है। फिर नेक्स्ट आगे जो आ जाएंगे आपका n x plus root over x square plus a square to the power ये -1 plus 1 get out cancel by root over x square plus a square, ठीक है। अब ये आ गया n। अब इसके बदले में आप लिख सकते हैं इनिशियल में जो सवाल है, है ना, जो सवाल दे रखा था फर्स्ट में, जो सवाल हमने जो शुरू में सॉल्यूशन में कॉपी किए थे y equal x, इसी सवाल को root over x square plus a square का होल टू the power n, इसको इनिशियल में जो सवाल था उसको इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिएगा, और इसके बदले में हम क्या लिख सकते हैं, y लिख सकते हैं, क्योंकि ny लाना है तो इसके बदले मैंने y ला दिया by root over x square plus a square, है ना। ये शुरू में जो सवाल था इसको फर्स्ट चूंकि मैंने हटा दिया है ना, इसलिए मैंने साइड में लिखी, इसको फर्स्ट मानना है और लिख देंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से ये प्रूव्ड हो गया, ठीक है। इसे नोट डाउन कर लीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ, नोट डाउन कर लेंगे इसे। चलिए उम्मीद है कर लिए होंगे नोट डाउन। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट जो सवाल है फाइंड dy by dx है और y equal log x plus root over 1 plus x square, है ना। पिछले सवाल से मिलता जुलता सवाल है, लेकिन ये भी बेहतरीन सवाल है, ठीक है। तो इसमें भी हमें dy by dx निकालना है, y equal log x plus root over 1 plus x square. अब हम इसमें चेन रूल को लगाएंगे, तो ध्यान से देखिएगा, पिछला सवाल के अकॉर्डिंग ही लिखेंगे, उसी के जैसा लिखेंगे log x plus root over 1 plus x square और d लगाकर अंदर वाले को लिखना है। अंदर है log तो पहले है, log बाहर में है, log के बाद में जो भी है सबके सब अंदर है, तो x plus root over 1 plus x square. फिर इसी चीज को कॉपी करेंगे, x plus root over 1 plus x square by d लगाकर अंदर वाले को लिखना है। दो टर्म्स हैं, है ना, ये पहला x और दूसरा ये रूट वाला, तो जब भी दो या दो से अधिक टर्म्स दिया रहता है तो फर्स्ट स्टेप में अंदर x लिखा जाता है, मैंने लिख दिया। अब log का Differentiation 1 बाय अंदर वाला, तो log के अंदर क्या है, log के अंदर x plus root over 1 plus x square है, ठीक है ना, log का Differentiation. अब यहां पर क्या करेंगे, dx by dx, ठीक है, प्लस पहले स्टेप में अंदर x, अगले स्टेप में प्रत्येक टर्म्स को अकेला जैसे चेन रूल लगाकर बनाते थे वैसे ही बनाएंगे, ठीक है ना। तो d root over 1 plus x square by d लगाकर अंदर वाले को लिखना है, रूट के अंदर 1 plus x square d 1 plus x square by d लगाकर अंदर वाले को लिखना है, ठीक है ना। लिख दिया, अंदर दो टर्म्स हैं इसलिए अंदर मैंने x लिख दिया, 1 by x plus root over 1 plus x square और यहाँ पर dx by dx 1, root का Differentiation 1 बाई 2, रूट सहित सबको छाप देंगे और 1 का 0, 0 को लिखते ही नहीं है, है ना, मत लिखो, और एक्स स्क्वायर के क्या हो जाना है, 2x हो जाना है, 2 2 कैंसिल आउट हो जाएंगे, 1 by x plus root over 1 plus 1 plus x square और यहां पर root over 1 plus x square को मैं कॉमन ले लेता हूं, एलसीएम ले लेता हूं, तो एलसीएम लेने के बाद ये यहां पर भी आ जाएंगे root over 1 plus x square plus यहां पर x बचा हुआ है तो x लिख देंगे। अब ध्यान से देखिए, इसको देखें और इसको देखें, है ना, सेम चीज है, ऊपर नीचे गेट आउट कैंसिल, तो 1 by root over 1 plus x square ये आपका आंसर आ जाएंगे, ठीक है। इसे भी नोट डाउन कर लीजिए, ये भी बेहतरीन सवाल है, ठीक है, कॉपी कर लेंगे इसे। नेक्स्ट सवाल है, if y equal log 10 pi by 4 plus x by 2, then prove that dy by dx minus sec x equal 0। ठीक है, बेहतरीन सवाल है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा बेहतरीन सवाल है, इंपॉर्टेंट करके लिख लें, Board exam point of view से बहुत ही ज्यादा ये बेहतरीन सवाल है, ठीक है। और ये बिहार बोर्ड एग्जाम में पूछा भी है, है ना, सीबीएसई ने भी पूछा है, मुझे एग्जैक्ट ईयर याद नहीं है लेकिन पूछा है दोनों बोर्ड एग्जाम में। तो if y equal log 10 pi by 4 plus x by 2 then prove that dy by dx minus sec x equal 0। अब ये हमें प्रूव करना है कि ये y equal दे रखा है, इसके बाद बोला है कि dy by dx minus sec x equal 0। डरने की जरूरत नहीं है, dy by dx बराबर sec x, मतलब कहने का मतलब ये है कि इसका dy by dx sec x के इक्वल आएगा, ये हमें प्रूव करना है। तो गिवन दे रखा है, क्या दे रखा है, y equal log 10 pi by 4 plus x by 2, ये चीज दे रखा है। अब हमें चेन रूल लगा देता हूं बिल्कुल बेसिक से, ठीक है ना, चेन रूल लगा देता हूं।
d log chain rule लगाने से क्या होगा, तो कंफ्यूजन जरा सा भी नहीं रहेंगे, ठीक है। और d लगाकर अंदर वाले को लिख देंगे। अंदर क्या है, अंदर देखिए लॉग पहले है तो लॉग बाहर में है, लॉग के बाद में जो भी है सब के सब अंदर में है। तो लॉग के बाद में क्या है, tan pi by 4 plus x by 2, ठीक है। और फिर जो है नेक्स्ट इसी को कॉपी करेंगे, d pi by 4 plus नीचे वालों के ऊपर में लिखते हैं प्लस x by 2, ठीक है, बाय d लगाकर अंदर वाले को pi by 4 plus x by 2, और फिर इसी चीज को आगे कॉपी करेंगे d pi by 4 plus x by 2 by d लगाकर अंदर वाले को लिखना है, दो टर्म्स हैं इसलिए फर्स्ट स्टेप में अंदर मैंने x लिख दिया। अब देखेंगे यहाँ पर लॉग का Differentiation 1 बाय अंदर वाला, लॉग के अंदर क्या है, लॉग के अंदर tan pi by 4 plus x by 2 है, तो tan pi by 4 plus x by 2 लिखेंगे और इनटू tan का Differentiation आपको पता है सेक स्क्वायर इंटू अंदर वाला, अंदर वाला क्या है pi by 4 plus x by 2 है, और इनटू देखो पाई बाय 4 का तो जीरो हो जाना है, ठीक है, मैं इसको तोड़कर भी आपको लिख सकता हूं d pi by 4 by d x है ना, कांस्टेंट है, जब भी कांस्टेंट रहेगा पहले स्टेप में, देखो दो टर्म्स था, पहले स्टेप में अंदर x लिख दिया, ठीक है ना, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट के अंदर हमेशा आपको x लिखना है जहां भी कांस्टेंट आएगा, ठीक है ना। तीन ये चार चीज के अंदर जो है हमेशा x लिखते हैं, कहां कहां पर, ठीक है ना, कहां कहां पर अंदर हमेशा x लिखते हैं। जब कोई भी चीज u into we के फॉर्म में रहेगा तो अंदर x लिखेंगे फर्स्ट स्टेप में, u by we के फॉर्म में रहेगा तो अंदर x लिखेंगे फर्स्ट स्टेप में, ठीक है। या फिर दो या दो से अधिक टर्म्स दिया रहेगा तो वहां पर भी पहले स्टेप में अंदर x लिखना है, ठीक है। या फिर कांस्टेंट रहेगा वहां पर भी हम पहले स्टेप में अंदर x लिखेंगे, ठीक। और ठीक है, ये कांस्टेंट था इसलिए अंदर x लिख दिया, ठीक है। और इसमें x by 2 का मतलब हाफ x, ठीक है ना, half into dx by dx लिख देंगे। अब नेक्स्ट जो आ जाएंगे 1 by tan pi by 4 plus x by 2, ठीक है, और सेक स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं 1 बाय कॉस स्क्वायर, ठीक है, 1 by cos square pi by 4 plus x by 2 लिख दिया। और यहां पर पाई बाय 4 का 0 और half into d x by d x 1 आ जाएंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में आप देखें tan को हम लिख सकते हैं sine pi by 4 plus x by 2 by, अब सिंप्लीफिकेशन का काम है, ठीक है ना, मैंने Differentiation तो कर दिया लेकिन Differentiation करने के बाद dy by dx जो आना चाहिए वो सेक x के इक्वल आना चाहिए। बाय कॉस, देखो tan को sine pi by 4 plus x by 2 by cos pi by 4 plus x by 2, ठीक है, बाय यहां पर ऊपर में 1 बाय कॉस स्क्वायर है, cos square pi by 4 plus x by 2, into half, ठीक है ना, 0 प्लस आप कहते हो हाफ आ जाएंगे। अब यहां पर देखिए cos square pi by 4 plus x by 2, यहां पर cos pi by 4 plus x by 2, get out cancel, और 2 को आगे लिख देता हूं, 2 sine pi by 4 plus x by 2 into cos pi by 4 plus x by 2, ठीक है। अब इसको आप थीटा मान लें, अब ये फार्मूला से लगेंगे, आप देख सकते हैं इसको थीटा मानेंगे तो 2 sine theta into cos theta हो गया, तो 2 sine theta into cos theta कितने के इक्वल, साइन 2 थीटा के इक्वल, साइन 2 थीटा, थीटा के जगह पर क्या है pi by 4 plus x by 2, pi by 4 plus x by 2, चूंकि हम लोगों ने पढ़ा है फार्मूला साइन 2 थीटा इक्वल क्या आता है 2 sine theta into cos theta, तो यहां पर वही बात था 2 sine theta into cos theta है, इसलिए इसके बदले में साइन 2 थीटा लिख दिया, साइन 2 थीटा, थीटा के जगह पर यही चीज था, ठीक है। नेक्स्ट आगे जो है साइन आपका 2 से इंटू हो जाएगा, 2 into pi by 4 plus 2 into x by 2, ये 2 2 कैंसिल, 2 2 कैंसिल, 2 2 जा 4 आ जाएंगे, तो 1 by sine pi by 2 plus x, sine 90 degree plus theta, pi by 2 plus x बराबर कॉस एक्स आ जाएंगे, 1 by cos x sec x के इक्वल आ जाएंगे, ये dy by dx equal sec x, ठीक है, dy by dx minus sec x equal क्या आ जाएंगे, 0 आ जाएंगे। यही तो प्रूफ करना था, प्रूफ मेरा हो गया, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ, कॉपी कर लें इसे। नेक्स्ट सवाल है इफ, ठीक है, sine y equal x into cos, x into cos नहीं, sine a plus y, sine a plus y, then prove that dy by dx equal sin square a plus y, sin square a plus y by sin a, ठीक है, ये प्रूव करना है। और ये बेहतरीन सवाल है भाई, ठीक है ना, ये एनसीईआरटी में भी आपको मिल जाएंगे, और ये सीबीएसई ने पूछा है 2012 में, 2012 से पहले भी पूछा है, 2009 में भी पूछा है, ठीक है ना, पहले बहुत बार पूछा जा चुका है ना। ये एक तो साइन वाला, दूसरा कॉस वाला, साइन के जगह पर कॉस, और फिर वही चीज है, ठीक है। तो यहां पर इस सवाल, ये भी बहुत ही अच्छा सवाल है, ठीक है ना, और बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा बेहतरीन सवाल है, इसको देखेंगे, है ना। और K.C. Sinha, RD Sharma, RS Agarwal में थोड़ा सा लेंदी मेथड से बनाया गया, हम देखेंगे हम लोग, है ना, थोड़ा सा ट्रिकी अंदाज में हम इसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो देखिएगा आप, तो सॉल्यूशन में लिखा जाएगा गिवन दे रखा है sine y equal x into sine a plus y, a plus y, ठीक है, ये दे रखा है गिवन। अब जो है हमें प्रूफ जो करना है dy by dx equal sine square a plus y by sine a, यही प्रूफ करना है। हम इसको देखने के बाद थोड़ा सा आइडिया लग रहा है कि जो चीज प्रूफ करना है इसका स्क्वायरिंग हुआ है sine square a plus y। इसका स्क्वायरिंग कब होगा, जब ये डिनोमिनेटर में जाएगा और u by we वाला फार्मूला लगता है तो b square होता है, इसका स्क्वायर होता है, ठीक है ना। इसको ध्यान में रखते हुए मैं इसको डिनोमिनेटर में लेते जाता हूं, तो sine y divided by sine a plus y equal x, ठीक है, ये कर दिया मैंने, sine y divided by sine a plus y equal x। अब ये मुझे आइडिया कैसे आया, आइडिया रिजल्ट को देखने के बाद आया, sine square a plus y by sine a, ठीक है ना। अगर सीधा सीधी बोलता है dy by D x निकालिए तो हम यहीं से डिफरेंशिएट कर देते, बाय के फॉर्मेट में नहीं लिखते। लेकिन रिजल्ट को थोड़ा सा हम देखें तो यहां से अंदाजा लग रहा है कि sine square a plus y लिखा गया है, तो ये स्क्वायरिंग लिखा गया है, साइन इसका स्क्वायरिंग लिखा गया। ये स्क्वायरिंग कब हो सकता है, जब sine a plus y denominator में आ जाए और you by we वाला फार्मूला लगाएंगे तो बी स्क्वायर होता है, sine square a plus y आ जाएंगे, ठीक है। अब यहां पर इसको डिफरेंशिएट कर देता हूं, differentiate with respect to x, x के रिस्पेक्ट में Differentiation करने पर तो यहां पर हम u by we वाला फार्मूला लगा देते हैं, ऊपर वाला u नीचे वाला v, तो v square, v के जगह पर sin a plus y है तो sin a plus y का स्क्वायर b square, फिर v को ही छापते हैं फार्मूला से, v को ही छापते हैं, u by we वाला फार्मूला हम बता चुके हैं पहले लेक्चर्स में, तो v square, फिर v को ही छापेंगे, v के जगह पर sin a plus y है, sin a plus y को छापे, u को डिफरेंशिएट कर देंगे, u के जगह पर sin y है, sin y को हमें डिफरेंशिएट कर देना है, तो differentiation of sin y, d लगाकर अंदर y है, फिर y का Differentiation x के रिस्पेक्ट में dy by dx, ठीक है, अंदर y बचा, फिर y का भी x के रिस्पेक्ट में करना पड़ता है क्योंकि हमें x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, तो फाइनली x तो लाना है, ठीक है ना। तो b square, b को छापे हैं, b के जगह पर sin a plus y इसको छापे, u को डिफरेंशिएट किए, बीच में फार्मूला से माइनस आएगा, फिर u को छापेंगे, u के जगह पर sin y है, sin y को छापेंगे, u को छापेंगे तो b को डिफरेंशिएट कर देना है। आप देखें b के जगह पर sin a plus y है, sin a plus y को डिफरेंशिएट कर देंगे, तो sin a plus y को अकेला जैसे चैन रूल लगाकर Differentiation किया जाता था वैसे ही करेंगे, d a plus y by d लगाकर अंदर वाले को लिखना है, है ना, क्लियर रखना है इस बात को, दो टर्म्स हैं इसलिए अंदर हमेशा x लिखना है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है भाई, ठीक है ना, है ना। ऐसा नहीं कि अंदर y लिख दो a लिख दो, नहीं, जब भी दो या दो से अधिक टर्म्स रहेगा आपको साफ साफ क्लियर शब्दों में मैंने लिखा है कि फर्स्ट स्टेप में आपको अंदर हमेशा x ही लिखना है। अब बराबर के इस तरफ जो है इक्वल टू के राइट साइड में x है और x का Differentiation x के रिस्पेक्ट में dx by dx 1 हो जाना है, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में लिख देंगे हम। अब यहां पर देख सकते हैं आप, तो यहां पर जो आ जाएंगे sin a plus y का ऑल स्क्वायर है, इसका मतलब ऑल स्क्वायर का मतलब sin पर स्क्वायर, तो sin square a plus y, ठीक है, ये आ जाएंगे b square.
अब ऊपर देखिए sine a plus y, sine a plus y into sine y का Differentiation cos y आ जाएंगे, ठीक है, और into d y by d x minus sine y और साइन ए प्लस वाई का कॉस ए प्लस वाई आ जाएंगे, कॉस ए प्लस वाई आ जाएंगे, और ए का तो जीरो है ना, ए का जीरो उसको लिखते ही नहीं है, और y का x के रिस्पेक्ट में dy by D x, ठीक है ना, एक स्टेप को मैंने हटा कर लिख दिया dy by D x, ठीक है, equal d x by d x 1 है ना। ये d इसको तोड़िएगा तो क्या आ जाएंगे, d a plus y by d x है तो d a by d x लिखिएगा और plus d y by d x लिखेंगे, ए का जीरो तो d y by d x, 0 plus d y by d x कहे तो d y by d x, ठीक है, वही बात मैंने लिखा है, differentiation of a plus y with respect to x equal d y by d x, ठीक है, देखिए कैसे है, ठीक। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इसको sine square a plus y को उधर भेज देता हूं, तो sine a plus y cos y d y by d x minus sine y cos a plus y cos a plus y into d y by d x equal, उधर जाएगा है ना, नीचे वाला ऊपर, sine square a plus y, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट स्टेप में आप देखेंगे dy by D x आप कॉमन ले सकते हैं, यहां से dy by D x मैंने कॉमन ले लिया, ठीक है, तो sine a plus y sine a plus y into cos y minus, इसको आगे लिखता हूं है ना, कॉस ए प्लस वाई के इंटू में किसी को भी आगे पीछे लिख सकते हैं, कॉस ए प्लस वाई और इंटू साइन वाई, ठीक, और यहां पर आ जाएंगे sine square a plus y आ जाएंगे, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट स्टेप में आप देखें ध्यान से, d y by d x equal आ जाएंगे, यहां पर आप इसको ए मानिए और a plus Y को ए और वाई को बी, तो साइन ए कॉस बी, ये तो ए रहा, ए बी रहा, ठीक है, sine a cos b minus cos a sine b, कहे तो sine a minus b, sine a cos b minus cos a sine b, trigonometry का फार्मूला, ठीक है ना, फार्मूला आपको पता होना चाहिए, ये 11th का है, मैं इस साइड में लिख भी दूंगा। तो sine A minus B, A के जगह पर क्या है, ए प्लस वाई है, माइनस बी, बी के जगह पर क्या है, वाई है, ठीक है, मैंने लिख दिया इसको। अब ठीक है भाई, और यहां पर sine square a plus y आ जाएंगे। अब यहां पर ये गेट आउट कैंसिल, ये फार्मूला भी लिख लेता हूं, चूंकि sine A minus B equal क्या होता है, sine A cos B minus cos A sine B, ठीक है, इस रूप में था, इसको इसके बराबर लिख दिया। अब ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, यहां से d y by d x into sine A equal sine square a plus y आ जाएंगे। और एक लास्ट स्टेप में जो है, देयरफॉर जगह नहीं है यहां पर, therefore d y by d x जो आ जाएंगे, क्या आ जाएंगे, sine square a plus y by क्या आ जाएंगे नीचे साइन ए, ठीक है, ये आपका प्रूफ हो गया, ठीक है, बेहतरीन सवाल है भाई, है ना, इसको आप कॉपी कर लेंगे। दूसरा सिमिलर सवाल है, सिमिलर सवाल है, इसको शायद कॉपी कर लिए होंगे। दूसरा जो सवाल है, if cos y equal x into cos a plus y, x into cos a plus y, then prove that dy by dx equal cos square a plus y, cos square a plus y by sin a, है ना, नीचे sin a ही रहेगा, ठीक। अब ये जो सवाल पूछा है सीबीएसई ने पूछा है, ये सवाल कब कब पूछा है? 2014 में पूछा है, 2016 में भी पूछा है, ठीक है ना। बहुत लॉन्ग टाइप में पूछा है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, है ना। स्टेट लेवल के सारे बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही बेहतरीन सवाल है, ठीक है। और साथ में सीबीएसई के लिए तो बेहतरीन है ही, ठीक है ना। और 2014 और 16 में पूछा, इससे पहले कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है ना। ये दोनों के दोनों सवाल, एक सवाल जो मैंने आपको बनाया है ना वो सवाल और ये सवाल दोनों के दोनों बेहतरीन सवाल है, ठीक है ना। इसको आराम से तैयारी करके रखेंगे, ठीक है ना। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम इस सवाल को भी सॉल्व कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट जो है cos y equal x into cos a plus y, ये सवाल है, ठीक है ना। सिमिलर वे से cos square a plus y है तो ये डिनोमिनेटर में रहा होगा, तो हम क्या करते हैं cos y divided by cos a plus y equal x है, ठीक है। अब इसके बाद differentiate with respect to x, x के रिस्पेक्ट में Differentiation करने पर, तो x के रिस्पेक्ट में दोनों तरफ कर दे रहा हूं, ठीक है ना। U by we वाला फार्मूला लग जाएंगे, v square, v के जगह पर cos a plus y है, cos a plus y का स्क्वायर, v square, फिर v को ही छापना है, v के जगह पर cos a plus y है, cos a plus y को छापे, u को डिफरेंशिएट करना है, ऊपर वाला u होता है भाई, नीचे वाला v होता है, है ना। v square कहे तो cos a plus y का होल स्क्वायर, फिर v को ही छापना है, v के जगह पर cos a plus y है, cos a plus y को छाप दिए, u का Differentiation करना है, differentiation of cos y, d लगाकर अंदर वाले को लिखना, अंदर y है, फिर y का x के रिस्पेक्ट में dy by dx, ठीक है। V square, v को छापे तो u को डिफरेंशिएट कर दिए, बीच में फार्मूला से माइनस, फिर u को छापेंगे, u के जगह पर cos y है, u को छापेंगे तो v को डिफरेंशिएट कर देना है, v के जगह पर क्या है cos a plus y, cos a plus y को हमें डिफरेंशिएट कर देना है, अंदर a plus y है और d a plus y by दो टर्म्स हैं, इसलिए फर्स्ट स्टेप में अंदर x लिखेंगे, इक्वल टू का साइन है, इक्वल टू देंगे और dx by dx लिख देंगे, x का Differentiation x के रिस्पेक्ट में dx by dx। Next step में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में जैसे पिछले सवाल में किए थे सिमिलर वे से वही होगा, cos square a plus y आ जाएंगे, ठीक है। और यहां ऊपर में जो है cos a plus y into cos y का Differentiation क्या आ जाएंगे माइनस साइन वाई और into d y by d x, ठीक है, माइनस cos y और cos y का differentiation minus sine a plus y और a का तो जीरो, y का x के रिस्पेक्ट में आ जाएंगे dy by d x और d x by d x आपका जीरो आ जाएंगे, sorry d x by d x आपका 1 आ जाएंगे, ठीक है। अब जो है नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, तो नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या होगा, cos a plus sign को मैं पहले लिख देता हूं, ठीक है ना, sin y को माइनस तो रहेगा sin y, या फिर आप एक बार लिख लें cos a plus y into minus को पहले लिख देता हूं और sin y d y by d x, ठीक है, माइनस इंटू माइनस प्लस आ जाएंगे cos y sin a plus y into d y by d x, और इधर जो है ये नीचे है उधर जाएगा ऊपर में हो जाएंगे cos square a plus y, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट स्टेप में हम d y by d x common ले लेंगे, तो d y by d x common ले लेता हूं, तो minus cos a plus y sine y, ठीक है, plus sine a plus y को पहले लिख देता हूं, sine a plus y into cos y, ठीक है, और यहां पर cos square a plus y। अब देखिए यहां पर इसको अगर a माना जाए और ये b, तो sine a cos b minus cos a sine b, pure formula, ठीक है ना, 11th का आप देख सकते हैं। तो sine a cos b minus cos a sine b, है ना, आगे पीछे लिखा गया है, बाकी तो सिमिलर चीज है, ठीक है। तो आप इसको क्या लिखेंगे, इसको आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, sine a minus b, a के जगह पर a plus Y है और माइनस बी के जगह पर y है, साइन ए माइनस बी, ठीक है, करली ब्रैकेट के अंदर रख देता हूं इसको, ठीक। अब next cos square a plus y, ठीक है भाई, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, therefore d y by d x जो आ जाएंगे आपका cos square a plus y by, ये तो ऊपर में था इधर है ना, इंटू में उधर जाएगा तो साइन ए आ जाएंगे, ठीक है, ये आपका प्रूव्ड हो गया, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ, ठीक है।